Hello friends, welcome back to your channel study with Shreya. आज हम पढ़ने वाले हैं समय का महत्व, उसके ऊपर हम एक अनुच्छेद देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। समय का महत्व बताते हुए एक सौ एक सौ से लेके एक सौ पच्चीस शब्दों में अनुच्छेद लिखे। तो हमारा अनुच्छेद है, समय धन से भी ज़्यादा कीमती है। जो समय है वो बहुत ज़्यादा कीमती है, धन से भी ज़्यादा, क्योंकि यदि धन को खर्च कर दिया जाता है तो वह वापस प्राप्त किया जा सकता है। जो हमारा धन है उसको अगर हम गंवा दें, मतलब खर्च कर दें, तो हम अपनी मेहनत से उसे वापस प्राप्त कर सकते हैं। यदि हम एक बार समय को गंवा देते हैं तो इसे वापस प्राप्त नहीं कर सकते हैं। जो हमारा समय है अगर हम उसको गंवा देते हैं तो हम समय को कभी भी वापस प्राप्त नहीं कर सकते, पैसे से भी नहीं। समय के बारे में एक कहावत है कि समय कभी किसी की प्रतीक्षा नहीं करती है। जो समय है वो कभी भी किसी की प्रतीक्षा नहीं करती है। यह बिल्कुल पृथ्वी पर जीवन के अस्तित्व की तरह ही सत्य है। अर्थात जिस तरह से पृथ्वी पर जीवन का होना सत्य है, ठीक उसी तरह से यह कहावत भी बिल्कुल सत्य है। मतलब जैसे पृथ्वी पर अस्तित्व जो है पृथ्वी का वो सत्य है, वैसे ही जो ये कहावत है वो भी समय के बारे में सत्य है। समय बिना किसी रुकावट के निरंतर चलता रहता है, यह कभी भी किसी की प्रतीक्षा नहीं करती है। जो ये समय है वो किसी की प्रतीक्षा नहीं करती, वो निरंतर चलती ही रहती है, चलती ही रहती है, किसी के लिए रुकती नहीं है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा 100 से लेके 125 शब्दों में अनुच्छेद। इसे हम ज़्यादा भी लिख सकते थे, लेकिन हमें सिर्फ कहा गया था 100 से 25 शब्दों में ही लिखने के लिए, इसलिए हमने इतना ही लिखा है। फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे वीडियोज़ को लाइक करना भी ना भूलें। Thanks for watching.